नमस्कार, मैं हूं विवेक प्रकाश और आप देख रहे हैं The Front. जम्मू-कश्मीर से धारा 370 हटाए जाने और जम्मू-कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश बनाए जाने के तीन महीने के बाद दो अहम खबरें आज आई हैं। जी हां, पहली खबर है कि जम्मू-कश्मीर में महबूबा मुफ्ती की पार्टी पीडीपी में बगावत हो गई है। बगावत के सुर गूंजे हैं, बगावत का बिगुल फूंक दिया गया है खुद महबूबा मुफ्ती के आ, के खिलाफ। दूसरी खबर आई है सुप्रीम कोर्ट से। तीन महीने के बाद आज सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई देते हुए सुनवाई करते हुए एक अहम फैसला दिया है और ये अहम फैसला इंटरनेट की बहाली को लेकर के है। दोनों ही बातें आपसे करेंगे, लेकिन पहले आते हैं महबूबा मुफ्ती पे। महबूबा मुफ्ती के खिलाफ बगावत का बिगुल फूंका है पीडीपी के एक बड़े और दिग्गज नेता मुजफ्फर हुसैन बेग ने। मुजफ्फर हुसैन बेग पार्टी के एक बहुत ही वरिष्ठ नेता हैं, लंबे समय से पार्टी से जुड़े हुए हैं। मुफ्ती मोहम्मद सईद जो कि महबूबा मुफ्ती के फादर थे, उनके समय से वो पार्टी के साथ हैं और उन्होंने 370 हटाए जाने के लिए सीधे तौर पर महबूबा मुफ्ती को जिम्मेदार ठहराया है। मुजफ्फर हुसैन बेग ने यह कहा है कि महबूबा मुफ्ती का इस तरीके का बयान देना कि अगर 370 धारा 370 से छेड़छाड़ हुई तो कश्मीर में तिरंगा नहीं लहराने देंगे, इस तरीके का बयान जो महबूबा मुफ्ती ने दिया वो जिम्मेदार बना कश्मीर से, जम्मू-कश्मीर से धारा 370 हटाए जाने का। मुजफ्फर हुसैन बेग ने कहा है कि हमें अगर कश्मीर के लोगों की बात करनी है, कश्मीर के लोगों के हितों की बात करनी है, तो हमें एक सभ्य और गरिमापूर्ण तरीके से बात करनी चाहिए। हम गृह मंत्री को, प्रधानमंत्री को या एनएसए को विरोध करके या उनको उन पर दबाव डाल करके अपने पक्ष में फैसला नहीं ले सकते। सीधा सीधा जिम्मेदार ठहराया है धारा 370 कश्मीर से हटाए जाने को लेकर महबूबा मुफ्ती की ही पार्टी के वरिष्ठ नेता ने महबूबा मुफ्ती को जिम्मेदार ठहराया है। वो भी तब ठहराया है जब महबूबा मुफ्ती ने पार्टी के खिलाफ काम करने को लेकर के अनुशासनात्मक कार्रवाई करते हुए आठ पूर्व विधायकों को कल ही पार्टी से निकाला है। जी हां, इन आठ पार्टी के विधायकों ने एलजी से मुलाकात की थी और 5 अगस्त को एलजी से मुलाकात की थी। उसके पहले इन लोगों ने जम्मू-कश्मीर के लोगों से और जम्मू-कश्मीर की जनता के बीच कुछ ऐसी बातें की थी जो कि पीडीपी को रास नहीं आ रही हैं और ख़ास करके महबूबा मुफ्ती को रास नहीं आई, इसलिए उनको हटाया गया। अब ऐसे में मुजफ्फर हुसैन बेग का ये बयान जो सीधे सीधे जिम्मेदार ठहरा रहा है महबूबा मुफ्ती को कश्मीर के बंटवारे और जम्मू-कश्मीर से धारा 370 हटाए जाने को लेकर के। दूसरी बात पे आते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने आज एक अहम फैसला दिया है।
370 हटाए जाने के बाद कश्मीर में जिस तरीके से इंटरनेट सेवाएं बाधित हैं, जिस तरीके से इंटरनेट पर बैन लगाया गया है, उसको सुप्रीम कोर्ट ने अभिव्यक्ति के अधिकार के दायरे के अंतर्गत माना है और साफ तौर से ये कहा है कि 144 भी वहां पे लंबे समय से लगा हुआ है। सरकार एक सप्ताह के अंदर अपने आदेशों की समीक्षा करे। स्वतंत्रता और सुरक्षा में एक भेद होना चाहिए, एक, एक अंतर होना चाहिए और ये बड़ा माइनर सा अंतर है। इन दोनों की देखरेख इनको सहज तौर पे लिया जाना चाहिए। कहीं ऐसा ना लगे कि लोगों की सुरक्षा में करते करते हम उनकी स्वतंत्रता को बाधित कर रहे हों। धारा एक सौ चौ-, एक सौ चौवालीस लंबे समय से वहां पे लगी पड़ी है और इस वक्त 15 लोगों का डेलीगेशन, 15, अ, विदेशी लोगों का, विदेशी राजनयिकों का जो फॉरेन एम्बेसडर्स हैं उनका डेलीगेशन इस वक्त कश्मीर गया हुआ है। 15 देशों का डेलीगेशन, उस पर भी कई सारी राजनीति हो रही है। लेकिन अभी बात सुप्रीम कोर्ट की। सुप्रीम कोर्ट ने साफ तौर से ये कहा है कि सरकार 7 दिनों के अंदर, एक सप्ताह के अंदर जम्मू-कश्मीर में जो आदेश दिए गए हैं उन आदेशों की समीक्षा करे। इंटरनेट जो ज़रूरी जगहों पे हैं, जैसे बैंक, स्कूल, कॉलेज, हॉस्पिटल, ऐसी जगहों पे और सरकारी दफ्तर, ऐसी जगहों पे इंटरनेट की बहाली जल्द से जल्द की जाए और तुरंत की जाए। सरकार स्वतंत्रता और सुरक्षा में एक सामंजस्य स्थापित करे और लोगों को ये न लगे कि उनकी सुरक्षा के लिए उन पर दबाव बनाया जा रहा है या सुरक्षा का जो काम सरकार कर रही है, सरकार की तरफ से हो रहे हैं, वो उनकी स्वतंत्रता को बाधित करने वाले हों। कई सारी तमाम बातें हैं जो सुप्रीम कोर्ट ने सीधे-सीधे कही हैं और सरकार से कहा है कि समय-समय पर जो भी आपके आदेश हैं उसकी समीक्षा होते रहनी चाहिए और ये जम्मू-कश्मीर के नागरिकों के हितों की सुरक्षा के लिए कोर्ट को अहम लगता है। तो अभी के लिए इतना ही। आगे जैसे इस बारे में और जानकारी आप आएगी हम आप तक लेकर आएंगे। धन्यवाद।
सब्सक्राइब कर लीजिए हमारा यूट्यूब चैनल The Front और बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन जरूर लीजिए।